चलिए, तो Buzzing Stocks में कुछ कंपनियां ऐसी हैं जहां पर कि आज तेजी है, कुछ में ऐसी भी हमने आज ली हैं जहां पर कि दबाव देखने को मिल रहा है। उन दबाव में आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए और या तेजी में आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, ये बताने के लिए हमारे साथ संतोष जी मौजूद रहेंगे। खबर हम आपको बता देंगे और आप उसका विश्लेषण करके क्या रणनीति बनानी है आप वो बना लीजिएगा। चलिए अब जरा देखते हैं, जरा एक एक करके कंपनी लेकर के आइए। Sobha Developers पे पहले बातचीत कर लेते हैं। Sobha Developers पे आपको बता दें, कंपनी ने जो है चिंटल्स इंडिया से जो है दो प्रॉपर्टी के अधिकार जो है कंपनी ने लिए हैं। चिंटल्स इंडिया ने दो प्रॉपर्टी के अधिकार कंपनी को ट्रांसफ़र किए हैं और इस ट्रांसफ़र किए गए हैं जो ये आपको बता दें कि ये पूरी प्रॉपर्टी जो है वो 121 करोड़ रुपए में ट्रांसफ़र हुई है दो प्रॉपर्टी। ये गुड़गांव के सेक्टर 108 और 109 के अंदर जो है ये प्रॉपर्टी है और यहाँ पर कंपनी जो है वो रिहायशी मकान बनाएगी यहाँ पर और करीब पौने आठ एकड़ ज़मीन जो है यहाँ पर ली गई और इसके चलते आज हम देख रहे हैं Sobha Developers के अंदर एक अच्छी जो है बढ़त देखने को मिल रही है। दस परसेंट से ज़्यादा की रैली जो है आज देखने को मिल रही है Sobha Developers के अंदर। अभी करंट भाव देखें तो इसका करीब अब साढ़े बारह परसेंट के आसपास से ज़्यादा, पौने तेरह परसेंट के आसपास की रैली, चौदह सौ छियानवे। शानदार मूव रहा है सर और अब आज ये थोड़ी सी डेवलपमेंट यहाँ पर होती हुई दिखाई दी है। एक महीने में छियालीस परसेंट चल चुका है शेयर। अभी इस शेयर में क्या करना चाहिए, जिनके पास है क्या प्रॉफिट बुक कर लें और जो लोग फ्रेश एंट्री लेना चाह रहे हैं उनके लिए क्या सलाह रहेगी?
देखिए, फ्रेश एंट्री की मैं सलाह नहीं दूंगा, काफ़ी महंगा हो चुका है शेयर। और आप ये ध्यान रखें कि डीएलएफ जैसी कंपनियां जो कि नोएडा गुड़गांव के आसपास काफ़ी ज़्यादा है और इन दिनों वहाँ पर काफ़ी अच्छी बिक्री हो रही है, काफ़ी डिमांड है रियल एस्टेट की और उस जगह पर कंपनी जा रही है। कंपनी ऐसे साउथ डोमिनेटेड थी, साउथ में इनका ज़्यादा था काम, अब वो जो कि प्रोग्रेसिव मार्केट है उधर की तरफ बढ़ी है, तो मार्केट ने इस चीज़ को थम्स अप दिया है। लेकिन at the same time valuation is quite high, तो मुझे मुझे लगता है कि आपको अवॉइड करना चाहिए फ्रेश एंट्री के लिए। लेकिन अगर आप आपके पास है, राइड the Tide करें, फाइव टू सेवन परसेंट का एक जो है स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करके राइड the Tide कर सकते हैं।
जी, ये राय निकल करके आती हुई। चलिए अब जरा अगली कंपनी लेकर के आते हैं किर्लोस्कर और देखते हैं कि वहाँ पर क्या कुछ डेवलपमेंट हो रहा है। तो किर्लोस्कर पर खबर ये है कि कंपनी को ऑर्डर मिला है नया और सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए का ये कंपनी को ऑर्डर मिला है। Nuclear power corporation of India से कंपनी को ये ऑर्डर आ, मिलता हुआ आ, दिखाई दिया है और इसी के चलते आज हम देख रहे हैं कि आ, शेयर में एक मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस ऑर्डर के तहत कंपनी को दस emergency diesel genset erection commissioning का ये ऑर्डर कंपनी को मिला हुआ है और इसी के चलते मजबूती यहाँ पर देखने को मिल रही है। करीब चार परसेंट के आसपास की बढ़त इस शेयर में देखने को मिल रही थी और अभी जो मजबूती यहाँ पर देखने को मिल रही है उस पर ज़रा नज़र डालते हैं क्या स्थिति यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो अभी भी हम देख रहे हैं कि अच्छी मजबूती देखने को मिल रही है। आ, सर किर्लोस्कर आपसे जानना चाहेंगे कि इन लेवल्स पे क्या सलाह रहेगी आपकी?
आप Kirloskar Oil इंजन्स की बात कर रहे हैं?
जी, Kirloskar Oil इंजन सर।
हाँ, तो अ, मुझे लगता है कि अ, इस इस कंपनी में पोटेंशियल तो है, अ, दिख रहा है कि, और बहुत महंगी भी नहीं है, तो गिरावट पे या थोड़ा यहाँ पे लें, दस से पंद्रह परसेंट ही लें यहाँ पर, और अ, थोड़ी गिरावट होती है साढ़े छः सौ तक के भाव अगर आपको मिलते हैं तो वहाँ पर और ऐड करना चाहिए।
जी चलिए, ये राय निकल करके आती हुई अगली कंपनी लेकर के आइए स्क्रीन पर और देखते हैं वहाँ पर क्या स्थिति देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आपको बता दें NHPC पे खबर ये है कि 18 से 19 को सरकार जो है ओ एफ एस के जरिए करीब साढ़े तीन परसेंट हिस्सा जो है सरकार बेचने की तैयारी कर रही है। इसका फ्लोर प्राइस ओ एफ एस का जो है वो छियासठ रुपये प्रति शेयर तय किया गया है। और यहाँ पर अब इसी खबर के चलते थोड़ा दबाव देखने को मिल रहा है, क्योंकि जो डिस्काउंट पे रखा गया है प्राइस जो है वो करीब साढ़े नौ परसेंट नीचे जो है फ्लोर प्राइस रखा गया है, जो बुधवार की क्लोजिंग थी उससे करीब तेईस सौ करोड़ रुपए सरकार इससे जुटाने की योजना बना रही है। और कंपनी के शेयर में आज हम देख रहे हैं छः परसेंट तक की गिरावट देखने को मिल रही थी। अभी अगर हम देखें तो अभी भी यहाँ पर जो है पाँच परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। हालांकि पावर क्षेत्र में हमने अच्छी मजबूती देखी, ये शेयर भी अच्छा चला, छः महीने में करीब बावन तिरपन परसेंट का रिटर्न दिया है। लेकिन अब ओ एफ एस की खबर जब भी आती है तो हम देखते हैं शेयरों में दबाव देखने को मिलता है। NHPC भी टूटा हुआ है। क्या सलाह रहेगी सर NHPC पे आपकी?
अ, मुझे लगता है कि जिस तरह से ग्रीन इनिशिएटिव्स कंपनी ने लिए हैं, अ, इसमें निचले स्तरों पर आपको डेफिनेटली आपको रखना चाहिए या ले लेना चाहिए। अगर पैंसठ रुपए के आसपास मिल जाता है तो बहुत अच्छा लेवल होगा, वहाँ पर एक्यूमुलेट करें। किसी भी गिरे भाव में आपको पावर सेक्टर गोइंग फॉरवर्ड मुझे अच्छा लग रहा है, तो आपको एक्यूमुलेट करने की सलाह होगी।
जी अगली कंपनी है Asian Paints. जी हाँ, यहाँ पर भी आज दबाव देखने को मिल रहा है। और दबाव क्यों देखने को मिल रहा है एशियन पेंट में? नतीजे अच्छे नहीं रहे हैं, बढ़ा है मुनाफा लेकिन उम्मीद से थोड़ा कम रहा है। बता दें Q3 में मुनाफा चौंतीस दशमलव चार परसेंट बढ़ करके चौदह सौ पचहत्तर दशमलव दो करोड़ रुपए रहा है पिछले साल के मुकाबले। कंपनी की जो आय है उसमें पाँच दशमलव चार परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली है। ये नौ हज़ार एक सौ चार करोड़ रुपए रहा है पिछले साल के मुकाबले। वहीं आपको बता दें कि ज़्यादातर जो विशेषज्ञ थे उनका आकलन था कि ये बानवे सौ से तिरानवे सौ तीस तक का जो है यहाँ पर मुनाफा रहेगा, लेकिन ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दिया और जो गिरावट रही है वो शायद बाजार को पसंद नहीं आई है। नतीजों के बाद से आठ ब्रोकर्स जो बुलिश थे उनमें से सिर्फ एक ब्रोकर की ही खरीदारी की सलाह यहाँ पर रह गई है। और शेयर में हम देख रहे हैं दबाव, जब हमने डिस्कशन किया था तब करीब छः परसेंट तक की गिरावट थी, अब थोड़ी सी रिकवरी आई है लोअर लेवल से, लेकिन अभी भी सवा दो परसेंट नीचे कामकाज कर रहा है। इकतीस सौ सत्तर का भाव देखने को मिल रहा है। Asian Paints सर कैसे देख रहे हैं आप नंबर्स को?
देखिए, नंबर्स तो ठीक है, म्यूटेड, बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं देखने को मिल रही है, थोड़ा सा ग्रोथ है, लेकिन नंबर इनको जिस हिसाब से वैल्यूएशन मिलते हैं तो बाजार को वो उम्मीद है कि इनके नंबर्स और अच्छे आने चाहिए। लेकिन अब जो है पूरा लैंडस्केप इतना कॉम्पिटिटिव हो गया है, काफ़ी लोग इसमें एंट्री कर गए हैं, तो वो चीज़ें काफ़ी डिफिकल्ट होगी।
इन स्तरों पे तो नहीं, लेकिन अगर आपको निचले स्तरों पे कहीं भी मिलता है छब्बीस सौ सत्ताईस सौ रुपये, तो आपको थोड़ा कंसिडर करना चाहिए, क्योंकि बेस्ट कंपनी इन पूरा सेक्टर है और अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है तो पेंट कंपनियों का काफ़ी जो है काम बढ़ता है। उस लिहाज से इन स्तरों पे नहीं, थोड़ा नीचे अगर घटता है तो वहाँ पर आप ध्यान रख सकते हो।
जी, ये राय फिलहाल निकल करके आती हुई कि ये इन स्तरों पर नहीं, थोड़ा नीचे जाए तो फिर एंट्री कर सकते हैं। चलिए अगली कंपनी जो है स्क्रीन पर लेकर के आई और इस पर अभी हम डिस्कशन कर रहे थे, काफ़ी डिटेल में डिस्कशन हुआ है, लेकिन रिजल्ट्स आपको बता दें पढ़ करके। कंपनी का South Indian Bank का Q3 मुनाफा जो है वो एक सौ सत्तानवे दशमलव चार दो फीसद बढ़ा है और ये बढ़कर के तीन सौ पाँच दशमलव छः करोड़ रुपए रहा है। कंपनी के एनपीए में जो है, जो ग्रॉस एनपीए है उसमें गिरावट देखने को मिली है। ये पिछले साल पाँच दशमलव चार आठ फीसद था, जो आपकी घट करके चार दशमलव सात चार फीसद रहा है। तो एनपीए में गिरावट है, मुनाफा काफ़ी अच्छा रहा है। आय की बात करें तो आय में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। अट्ठारह सौ तिरसठ दशमलव आठ सात करोड़ रुपए से बढ़कर के कंपनी की आय छब्बीस सौ छत्तीस दशमलव दो तीन करोड़ रुपए रही है और उम्मीद से बेहतर नतीजों के चलते ही आज मोमेंटम यहाँ पे बना हुआ है। सर, अगर अपनी बातों को आप एक बार फिर से रिपीट कर दें, क्योंकि इस सेगमेंट को हम अलग से जो है अपलोड करते हैं हमारे चैनल पे, तो South Indian Bank पे आपका व्यू।
देखिए, South Indian Bank में मैं अभी भी स्टिल बुलिश हूँ, क्योंकि वैल्यूएशंस के लिहाज से काफ़ी कंफर्टेबल है, ग्रोथ काफ़ी अच्छी आई है, जो कि लेटेस्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं उसमें ग्रोथ काफ़ी अच्छी दिखी है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर आप देख लें साढ़े बारह रुपये के ऊपर की है, आसपास है उसके। तो ये तमाम चीज़ों को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इस बैंक में काफ़ी पोटेंशियल है। हेंस फोर्थ भी अगर आप देखें तो तकरीबन आठ से दस रुपए की तेजी इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है। अच्छा स्टॉक है, काफ़ी अच्छा जो है रिकवरी इसमें देखने को मिल रही है। तो मुझे लगता है कि इन स्तरों पे या कहीं भी किसी भी गिरावट में इस स्टॉक को पोर्टफोलियो में रखने की बात कर, कर सकते हैं आप।
जी चलिए अगले दर्शक का, का प्रश्न लें, उससे पहले जो है पीसीबीएल पे बातचीत कर लेते हैं। पीसीबीएल में क्या कुछ हो रहा है, आइए वहाँ पर भी आज अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है और नतीजे यहाँ पर अच्छे रहे हैं कंपनी के। जरा खबर लेकर के आइए स्क्रीन पर और उसके बाद जरा चर्चा शुरू करते हैं। यहाँ पर कंपनी के नतीजे आए थे दो दिन पहले और अब नुवावा ने भी कंपनी पर के, के, के ऊपर रेटिंग और लक्ष्य दोनों को बढ़ा दिया है। तीसरी तिमाही के जो नतीजे अच्छे रहे हैं उसके चलते कंपनी ने लक्ष्य में बढ़ोतरी यहाँ पर की है और Q3 मुनाफा कंपनी का बावन फीसद बढ़ करके एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए रहा था और कंपनी की तरफ और नुवावा की तरफ से यहाँ पर बाई रेटिंग के साथ साथ अब इसके लक्ष्य को बढ़ा करके तीन सौ तेईस रुपये कर दिया गया है। आ, सर पीसीबीएल कई सारे ब्रोकरेज हाउसेस की अब राय बदल रही है यहाँ पर और काफ़ी शानदार रैली देखने को मिली है आज। तेरह परसेंट ऊपर, साढ़े बारह तेरह परसेंट ऊपर चल रहा है। पिछले एक महीने में इक्कीस परसेंट, छः महीने में डबल हो गया शेयर एक सौ एक परसेंट का, और पूरे साल की बात करें तो डेढ़ सौ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न यहाँ पर आया है। अब इन लेवल्स पे क्या करना चाहिए, खासतौर से वो लोग जिनको लगता है कि गाड़ी मिस हो गई है, क्या अभी भी एंट्री कर सकते हैं?
कर सकते हैं। और अ, मैं कहूँगा कि आपके दर्शकों को मैं तो डेढ़ सौ रुपये से रिकमेंड करते आ रहा हूँ, बराबर रिकमेंड किया है हमने।
बिल्कुल
बारह सौ करोड़ का देखिएगा आपको इसमें एक्सपेंशन है। दूसरी चीज़ इन्होंने तीन हज़ार करोड़ के ऊपर का एक एक्विजिशन किया है और अ, जो एक्सपेंशन कंपनी ने किया है वो कमीशन हो गए हैं, मतलब जो विस्तार क्षमता जो है वो जुड़ गई है इनके अ, मतलब बेड़े में, और उसका जो है फल देखने को मिला है कि ये जो क्वार्टर के नतीजे आए हैं उसमें बीस परसेंट अगर आप देखेंगे प्रीवियस क्वार्टर से जंप है और फिफ्टी टू परसेंट जैसा आप बता रहे थे कि लास्ट ईयर से जंप है। तो मैं कहूँगा कि आप अ, मौजूदा स्तर पर भी लें और अ, मेरा तो टारगेट एटलीस्ट लगता है कि अगर आप देखें तो चार सौ रुपये के ऊपर होना चाहिए, क्योंकि सिमिलर एक कंपनी है हिमाद्री केमिकल, अ, वहाँ पर भी आप देखेंगे तो वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा है, इनसे कम पैसा कमाती है कंपनी और इनसे वैल्यूएशन सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास का वैल्यूएशन उसका। तो अगर हम उसकी कंपेरिजन में भी देखें, उससे बड़ी कंपनी उससे ज़्यादा मुनाफा कमाती है और वैल्यूएशन सस्ते हैं, आने वाली फ्यूचर इनकम काफ़ी ज़्यादा होगी। इन तमाम चीज़ों को लेकर मैं काफ़ी बुलिश हूँ। ये स्टॉक को हम लोग के पोर्टफोलियो में भी है और हमने रिकमेंड भी किया है आपके चैनल पे कई बार इससे।
जी, तो फिलहाल के लिए Buzzing Stocks में इतना ही।